Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज घर के बच्चे हो या घर के बड़े, किसी से भी पूछो एक ही आवाज़ आती है कि हमें तो pizza पसंद है। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ अब तक का सबसे सरल तरीका और सबसे ख़ास बात यह है कि ये pizza ना ही किसी आटा गूंथने से बनेगा और ना ही इसमें कुछ बेलना होगा, ना ही इसमें यिस्ट की ज़रूरत होगी और ना ही इसको ओवन में पकाना होगा। इसमें किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी फ्रेंड्स, ना ही किसी प्रकार की ज़्यादा मेहनत लगेगी। सुपर सुपर इजी और खाने में बिल्कुल मार्केट जैसा टेस्ट और वही टेक्सचर एकदम असली टेस्ट वाला pizza बनेगा फ्रेंड्स। और यह रेसिपी देखने के बाद तो आपका मन भी रोज़ pizza बनाने को ही करेगा। तो आज की रेसिपी से तो सब खुश होने वाले हैं। तो चलिए बना लेते हैं। यहाँ मैंने 1 कप maida ली है। maida मैंने अच्छे से छान ली थी, 170 ग्राम वजन से देखा जाए तो। और उसके बाद मैंने आधा छोटा चम्मच इसमें नमक ले लिया है और आधा चम्मच मैं इसमें चीनी डालूँगी, जिससे ये बिल्कुल फ्लफी बनेगा। साथ ही जालीदार बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच baking powder और आधा चम्मच baking soda. इन सबको अपन अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्सचर से, ताकि क्या है कि इसमें कोई लम्स ना रहे और ये अच्छे से मिक्स हो जाए। अब हमें इसे एक्टिवेट करने के लिए दही डालना है फ्रेंड्स, ताकि हमारा baking soda और baking powder अच्छे से एक्टिवेट हो जाए। वो दही डालने के बाद ही होते हैं फ्रेंड्स। यहाँ मैंने 1 कप फ्रेश दही लिया है घर का, आप चाहें तो कोई भी दही ले सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से हिला देंगे फ्रेंड्स। हमें जब आटा नहीं गूंथना है तो हम इस तरह से liquid Dough तैयार करेंगे फ्रेंड्स। अगर आपको ये थोड़ा सा ज़्यादा टाइट लग रहा है तो आप थोड़ा-थोड़ा करके इसमें दही मिक्स कर लीजिए। उसी बाउल में मैंने यहाँ पे आधा कप पानी भी लिया है। थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी और दही ऐड कर लेंगे फ्रेंड्स और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें ना ज़्यादा पतला और ना ज़्यादा गाढ़ा बनाना है बैटर को, बिल्कुल एकदम थिक कंसिस्टेंसी चाहिए इसकी। ये देखिए इस तरह से हम धीरे-धीरे करके इसे हिला लेंगे और इसका एक liquid Dough तैयार कर लेंगे फ्रेंड्स। आपने कभी नहीं देखा होगा कि बिना आटा गूंथे pizza बन रहा है, वो भी बिल्कुल मार्केट स्टाइल का। ये बिल्कुल नया तरीका है और बिल्कुल आसान तरीका है फ्रेंड्स। ये देखिए रिबन तरह निकल रहा है ये बैटर। इसका मतलब ये बिल्कुल अच्छे से बन चुका है हमारा बैटर जो है pizza बैटर। ये देखिए इसी तरह का आपको रखना है फ्रेंड्स, ना ज़्यादा पतला और ना ज़्यादा गाढ़ा।
चलिए बैटर तो बन चुका है। अब हम यहाँ पे लेंगे एक पेन। पेन में हम ऑयल ग्रीस कर लेंगे। इसमें आप ध्यान रखिएगा, हमारी आदत होती है कि हम थोड़ा सा बटर यूज़ करते हैं, पर इसमें बटर नहीं डालना है, सिर्फ ऑयल ही ग्रीस करना है फ्रेंड्स। और जो बैटर हमने तैयार किया था वो अब हम इसमें डाल देंगे और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है दोस्तों। देखा है आपने कितना आसान है ये तरीका, ना इसमें आटा गूंथना पड़ा है ना कुछ बेलना पड़ा है और कितनी इजीली ये बन गया है। अब हम, हम इसे इक्वली स्प्रेड कर देंगे। पाँच मिनट के लिए मैंने छोड़ दिया था इसे फ्लेम पे। अब देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा फ्लफी बन चुका है, बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हो गया है हमारा pizza बेस। तो अब हम इसे थाली में ट्रांसफ़र कर लेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए, वाओ कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है बिल्कुल। अब हम यहाँ पे pizza sauce लगाएंगे, pizza टॉपिंग। आप चाहें तो इसकी जगह शेजवान चटनी भी लगा सकते हैं फ्रेंड्स, पर मैं यहाँ पे pizza sauce लगा रही हूँ, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। ये देखिए चारों तरफ हमें इवनली स्प्रेड करना है, इसे अच्छे से फैला देना है। इससे क्या होगा ना कि बिल्कुल मार्केट स्टाइल में बनकर तैयार होगा दोस्तों। अब ये देखिए मैंने इसे वापस दूसरी तरफ रख दिया है पैन में। अब थोड़ा सा मैंने लो फ्लेम पर इसे चला लिया है और अब हम इसमें डालेंगे चीज़। चीज़ तो सभी को पसंद आता है, आप चाहें तो मोज़रेला चीज़ या फिर cheeze slice, प्रोसेस चीज़, कोई भी चीज़ जो भी आपके पास अवेलेबल है वो डाल सकते हैं फ्रेंड्स। यहाँ मैंने चीज़ की स्लाइस ली है, उसे थोड़ा बारीक कट कर दिया है स्क्वायर में। ये यहाँ पे जो आपके मनपसंद की वेजेस है वो भी आप इसमें डाल दीजिए। मैंने प्याज, शिमला मिर्ची और कॉर्न लिए हैं, अमेरिकन कॉर्न। अब हम इसमें टमाटर भी डाल देंगे फ्रेंड्स। ये देखिए किसी भी तरह से आप कट कर सकते हैं, जो शेप आपको पसंद है। ऊपर से हम कॉर्न डाल देंगे इसमें, अमेरिकन कॉर्न। इन्हें भी मैंने बॉईल कर लिया था, ये अच्छे सॉफ्ट हो चुके हैं अब। अब हम इसमें डालेंगे कुछ मिक्स हर्ब्स, oregano और chilliflex. ये सब डाल के इसे पाँच मिनट और कुक होने देंगे दोस्तों, ताकि हमारी दूसरी साइड भी है वो भी अच्छे से सिक जाए। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बिल्कुल कम मेहनत में बनकर तैयार हो जाता है और घर में तो सभी को पसंद आता है फ्रेंड्स। ये देखिए कितने अच्छे से ये हिल रहा है, इसका मतलब ये दूसरी साइड जो है वो भी अच्छे से पक चुकी है। अब हम इसका गैस का फ्लेम बिल्कुल बंद कर देंगे दोस्तों। वाह, बिल्कुल तैयार है हमारा ये pizza मार्केट स्टाइल का। इसका टेस्ट और टेक्सचर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा यमी लग रहा है ये तो। कितने अच्छे से झटपट से बनकर तैयार हो चुका है। ना इसमें हमें आटा गूंथने की ज़रूरत पड़ी, ना बेलने की, ना कोई बाज़ार से ऐसा कोई सामान लाना पड़ा जिससे कि घर पे ना बन सके। इजीली ये बन चुका है।
और कितना अच्छा लग रहा है आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। आप चाहें इसमें जो भी आपको पसंद हो वो वेजेस आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इसे आप घर पर आराम से इंजॉय कीजिए बच्चों के साथ, फैमिली के साथ फ्रेंड्स, ये सभी को बहुत पसंद आएगा। आप हमेशा अब मार्केट ना जाके घर पर ही इसे पिज़्ज़ा को रेडी करेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है हमारा पिज़्ज़ा। गर्मा गर्म इसे खा लीजिए फ्रेंड्स। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए friends. Thank you so much for watching my video. आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइएगा और कोई कमी रही है वो भी आप मुझे ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। इसके इंग्रेडिएंट्स सारे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी आपको, वहाँ से आप ले लीजिएगा। Thank you.